सारे फसाद की जड़ प्रियंका है। प्रियंका को बाहर निकालो तो सब अपने आप बिखर जाएगा। तो दोस्तों, अब मंडली ने एक नई साजिश जो है उसको अंजाम देने की यहाँ कोशिश की है। चलिए बात करते हैं। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में। मैं हूं अदिति शर्मा। तो आज मंडली के राजा जी यानी कि साजिद खान शिव को ये समझाते नजर आए कि प्रियंका का तुम मतलब ये चीज बार बार मत कहो उसके लिए कि वो एक स्ट्रॉन्ग कंटेस्टेंट है। देखा जाए तो सारे फसाद की जड़ प्रियंका ही है। ये जो वहां पे दो तीन लोग जो बच रहे हैं उसकी जड़ प्रियंका ही है। तो एक काम करते हैं, प्रियंका को ही बाहर निकालते हैं, मतलब उस जड़ को ही बाहर निकाल देते हैं। तो आज के नॉमिनेशन में उन लोगों ने यहाँ पर कहीं ना कहीं ये भी साफ दिखा कि प्रियंका को नॉमिनेट भी किया, बाहर निकालने की कोशिश की, लेकिन सृजिता ने आकर प्रियंका को बचा लिया। तो दोस्तों, यहाँ पर जिस तरीके से अंकित को बाहर निकालने की साजिश जो है वो रची गई, कुछ ऐसा ही क्या मंडली अब प्रियंका के खिलाफ भी करने वाली है? क्या प्रियंका को बाहर करने की भी जीतोड़ कोशिश की जाएगी? क्या अब ऐसा होने वाला है? क्योंकि कहीं ना कहीं इसमें तो साजिद खान भी साथ है। अंकित के लिए तो साजिद खान ने इतना साथ नहीं दिया था, लेकिन ऐसा लगता है कि प्रियंका के लिए वो बखूबी साथ देने वाले हैं और प्रियंका के खिलाफ तो पूरा घर है। लेकिन क्या ऑडियंस वोट के हिसाब से प्रियंका को बाहर निकाला जा सकता है? तो जवाब आप सभी जानते हैं कि नहीं। तो क्या bigg boss भी फिर मंडली के साथ मिलकर कोई प्लान करने वाले हैं? ऐसा तो नहीं है, क्योंकि मंडली ने bigg boss को तो हिंट दे दिया है कि मंडली क्या चाहती है, जैसे कि पहले दिया था। अब आगे क्या होने वाला है? क्या ये साजिशें जो है कामयाब होगी? क्या इन साजिशों को उसी तरीके से अंजाम दिया जाएगा जैसे पहले दिया गया था? ये देखना अब काफी इंटरेस्टिंग रहने वाला है। क्या कुछ है आपको कहना, कमेंट्स में जरूर बताइए।